नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गार्गी चक्रवर्ती और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat. Yoga से ही होगा। जी हाँ, yoga में हमारे फर्स्ट एपिसोड में हमने देखा था कि किस तरह से विदाउट मेकअप आप अपने चेहरे पर ग्लो ला सकते हैं। तो अब सेकंड एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि सिस्टम पे हम दिन भर लगे रहते हैं, इसके बाद फ़ोन्स भी यूज़ करते हैं, तो हमारी आंखों के लिए कौन सा एक्सरसाइज अच्छा रहेगा ताकि हमें चश्मे ना लगे। तो इसीलिए आज मानसी एक बार फिर से हमारे साथ हैं और मानसी बताएंगी कि किस तरह से हम अपने आंखों की रोशनी को जो है तंदुरुस्त रख सकते हैं और सिस्टम पे देखते रहते हैं, पूरा दिन काम करते रहते हैं, उसके बावजूद भी हम कौन सी ऐसी एक्सरसाइज करें कि हमारी आंखें जो हैं एकदम सही रहे। बिल्कुल मानसी, शुरू करते हैं।
बिल्कुल शुरू करते हैं गार्गी जी। मैं चाहती हूँ शुरू करेंगे। सबसे पहले हाथ जोड़ लीजिए, आंखों को बंद कर लीजिए, गहरी सांस लीजिए, एक्सहेल, गहरी सांस लीजिए, सांस छोड़िए। ओम का उच्चारण करेंगे एक बार, डीप इनहेल, रब करिए पाम को, keep it on your eyes, head down, light massage चेहरे पे, palm close to your chest. So eye sight की समस्या आजकल तो बच्चे भी ये प्रॉब्लम बहुत फेस कर रहे हैं, तो मैं आपको सबसे बेस्ट एक्सरसाइजेस बताऊंगी। इसको रोज करिए, आपको 7 दिन में इसका अच्छा रिजल्ट मिलेगा। सबसे पहले हम करेंगे VI pose, middle and index finger यहाँ पे प्लेस करिए। अब इस 10 सेकेंड के लिए यहाँ पे होल्ड करेंगे, स्ट्रेच, स्लाइड करिए, नीचे स्ट्रेच करिए और ऊपर देखिए एंड रिलीज। ये बहुत अच्छा आसन रहता है, इसको करने से आपको इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो एक बार और करेंगे, middle finger index finger, because ये आपके ब्रेन और नर्वस सिस्टम के साथ में कनेक्टेड होता है। होल्ड करिए, स्ट्रेच करिए नीचे की तरफ और ऊपर देखिए। तो पैरेलली हम दोनों जगह से स्ट्रेच कर रहे हैं, नीचे और ऊपर। ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाएगा, नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करेगा। वहीं पे रहिए 10 सेकंड के लिए।
and release, relax. इसको हम बी आई पोज बोलते हैं। बहुत अच्छा आसन रहता है ये। एक बार और करेंगे, स्लाइटली स्ट्रेच it down up center of your forehead, look center of your forehead and release. इस आसन को भी 10 सेकंड के लिए करिए। धीरे धीरे आप इसको बढ़ा सकते हैं, टाइम ड्यूरेशन को बढ़ा सकते हैं, बहुत अच्छा आसन रहेगा। अब हम दूसरा आसन करेंगे। ये बहुत इजी आसन है, सुपर इफेक्टिव है गार्गी जी। इस तरह से सी का शेप बनाएंगे बाइनोकुलर और ऊपर देखेंगे, नीचे देखेंगे, ऊपर देखेंगे, नीचे देखेंगे, ऊपर नीचे।
जी,
10 सेकंड के लिए करेंगे। काउंट कर सकते हैं आप, 1 2 3 4, प्रॉपरली ऊपर देखिए, नीचे देखिए, ऊपर देखिए, नीचे देखिए and release. So muscle movement होगा, रिंकल्स को भी कंट्रोल करता है, डार्क सर्कल के लिए भी अच्छा है, साथ में आई साइट के लिए बहुत अच्छा आसन है, इसको ज़रूर करिए। एक बार और करेंगे हम इस आसन को। जब आप मसल मूवमेंट ट्राई कोशिश करिए, प्रॉपर ब्रीथिंग के कोऑर्डिनेशन के साथ में करिए, ये आपके ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है। एक बार और करेंगे, फोल्ड करिए, ऊपर देखिए अच्छे से, नीचे देखिए, ऊपर देखिए, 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 नीचे देखिए और रिलीज। अमेजिंग। नॉर्मल ब्रीथिंग ही रखना है, बहुत अच्छा रहेगा ये आसन। अब मैं आपको तीसरा आसन बता रही हूँ, ये भी बहुत इजी है। ये जब आप ऑफिसेज में बैठे रहते हैं, जब सारा दिन काम होता है, तो इस आसन को हर 1 घंटे के बाद ज़रूर करिए। सिंपली पाम को रब करेंगे, हीट को जनरेट करेंगे, keep it on your eyes, head down, 10 second के लिए रखिए और जेंटली यहीं पे मसाज करिए, रोटेट करिए। 10 9 8 7, reverse, 6 5 4 3 2 1 and release. तो बहुत अच्छा रहता है, आई को भी रिलैक्स करता है, soothing and very good for dry eyes too. एक बार और करेंगे, रब करिए, जेंटली रोटेट करेंगे, keep it on your eyes guys, head down, Be there for 5 second. Gently rotate. 3, 2, 1, reverse. 1, 2, 3 and release. Amazing. तो एक और आसन मैं आप लोगों को ज़रूर बताना चाहूँगी, प्लीज़ इन चीज़ों को भी फॉलो करिए। We need to be consistent with our practice. मतलब आपको रोज़ योग करना है, 10 मिनट 15 मिनट ज़रूर करिए, स्वस्थ रहिए, निरोग रहिए। एक आसन और सीखिए, बहुत अच्छा आसन है। 1 2 3 पॉइंट रहते हैं, तो पहले अपने फिंगर्स को प्लेस कर लेंगे, आईब्रोज पूरी तरह प्लेस करेंगे गार्गी जी, और ऊपर की तरफ स्ट्रेच करेंगे, नीचे देखिए, क्लोज your eyes, आंखों को बंद कर लेंगे 10 सेकंड के लिए, इस पोज में रहेंगे, आपको बहुत अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। And release. So it is very good. आपके आई मसल ऑर्बिकुलर्स ओकली को स्ट्रेंथन करता है, ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, नर्व्स को भी स्टिमुलेट करता है। एक बार और करेंगे इस आसन को, ऊपर की तरफ स्ट्रेच करिए, आंखों को धीरे से बंद कर लीजिए, 10 सेकंड के लिए इसी पोज में रहिए and release. Very nice आसन, इसको ज़रूर करिए, आपको इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इसी तरह से बहुत सिंपल आसन बताए हैं, इनको फॉलो करिए। एंड एक क्रिया ज़रूर बताऊंगी आपको, इस क्रिया को खाना खाने के 10 मिनट के पहले करेंगे। हम लोग वज्रासन में बैठ जाएंगे, और अगर आप ऑफिस में बैठे हैं तो आराम से चेयर आसन में बैठ के इस आसन को ज़रूर करिए। इंटरलॉक कर लीजिए अपने हाथ को, नेवल के बिल्कुल पास रखिए, गहरी सांसें लीजिए, सांस छोड़िए, गहरी सांस लीजिए, सांस छोड़िए, गहरी सांस लीजिए, सांस छोड़िए। धीरे से अपनी बॉडी को आगे लेके जाइए और forceful exhalation through your mouth. Head down, कोशिश करिए अपने हेड को नीचे लगाइए, धीरे से ऊपर आ जाइए एंड रिलीज। इसको महाक्रिया बोलते हैं। खाना खाने के 10 मिनट के पहले इस क्रिया को करिए, आपकी बॉडी से सारे टॉक्सिन्स को क्लियर करता है एंड यकीन मानिए आपका वेट भी कभी नहीं बढ़ेगा। तो आप ऑफिस की बात कर रहे थे तो मुझे लगता है ऑफिस में सबको ये आसन करना बहुत ज़रूरी है। वेट भी बढ़ जाता है, आई साइट का भी प्रॉब्लम रहता है, बहुत प्रॉब्लम रहती है, तो इस आसन को ज़रूर करिए, बहुत अच्छा रहेगा। एक बार और मैं चाहूँगी आप ये आसन मेरे साथ दोबारा करिए। इंटरलॉक करिए अपने हाथ को, नेवल के बिल्कुल पास रखिए, गहरी सांसें लीजिए, सांस छोड़िए, गहरी सांस लीजिए, सांस छोड़िए। इनहेल का मतलब होता है बॉडी को एक्सपैंड करिए, एक्सहेल कॉन्ट्रैक्ट करिए, धीरे से आगे आ जाइए, फोर्सफुल एक्सहेल, हेड डाउन, धीरे से अपने हेड को थोड़ा और नीचे झुकाइए, ऊपर आ जाइए एंड रिलीज। तो इस क्रिया को ज़रूर करिए। खाना खाने के 10 मिनट के पहले एम्प्टी स्टमक 3 बार करिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। साथ में पानी भी अच्छे से पीजिए, हर आधे घंटे के बाद आधा गिलास पानी लीजिए। 5 बजे के बाद कोशिश करिए ऑयली फूड, जंक फूड का सेवन मत करिए। स्वस्थ रहिए, निरोग रहिए। धन्यवाद।
जी, बहुत अच्छी अच्छी अपने एक्सरसाइज बताइए। एक तो आइस के लिए तो बहुत ही ज़रूरी होता है, प्लस हम बैठे रहते हैं सीट पे तो वज़न अपने आप बढ़ जाता है, तो ये चीज़ बहुत ही अच्छी बताइए। तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मानसी। तो ऐसे ही और स्टोरीज़ को देखने के लिए आप सब्सक्राइब कीजिए Shreshth Bharat को। अब हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।